इकोनॉमी पेज नंबर फाइव पे हमने 2013 वाला क्वेश्चन देखा था, which of the following is most inflationary. Exactly same question UPSC ने इस साल पूछा है, ऑप्शंस भी चेंज नहीं करे, वही ऑप्शन डी है, creating new money to finance a budget deficit, बिल्कुल same to same. Economy page number 31 पे हमने पढ़ा था कि आरबीआई एक्ट के सेक्शन 7 के अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट आरबीआई को कुछ बाइंडिंग डायरेक्शंस दे सकती हैं और इस पावर का यूज़ आज तक सरकार ने सिर्फ एक बार किया है, जो कि 2018 में किया था, जिसके बाद उर्जित पटेल ने रिजाइन कर दिया था। क्वेश्चन यहाँ पे बिल्कुल सेम है, बस UPSC ने इतना कहा कि ये जो प्रोविजन है ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, नहीं ये तो आरबीआई एक्ट में लिखा हुआ है, तो स्टेटमेंट 2 गलत हो गई एंड बाय एलिमिनेशन हमारा आंसर डायरेक्टली आ गया। इकोनॉमी पेज नंबर 23 पे हमने पढ़ा था कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को रजिस्ट्रार एंड आरबीआई रेगुलेट करते हैं और यहाँ पे लिखा है कि लोकल बोर्ड रेगुलेट करते हैं। ऑप्शन 1 गया एंड आपका आंसर आ गया। इकोनॉमी पेज नंबर 9 पे हमने पढ़ा था 2010 वाला क्वेश्चन, जिसमें साफ-साफ लिखा था कि फिस्कल स्टिमुलस के दौरान सरकार क्या करेगी। अगर इकोनॉमी में स्लो डाउन है, रिसेशन है, तो सरकार गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ा देगी एंड वही चीज़ यहाँ पे लिखी है, increase in expenditure on government projects. Economy page number 41 पे हमने तीन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की मदद से एफडीआई को बहुत अच्छे से समझा था। अब UPSC ने थोड़ा सा घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा, बट अगर आपने वो चीज़ समझ ली थी तो क्वेश्चन हो जाता। कैसे? यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि अगर किसी कंपनी में 10% तक की इन्वेस्टमेंट कोई बाहर की कंपनी करती है, उसके शेयर्स खरीदती है 10% तक के, तो वो एफआईआई होता है। एफआईआई या एफपीआई बात एक ही है। एंड 10% से ज़्यादा लेगी तो एफडीआई हो जाएगा। <clears throat> अब यहाँ पे एफडीआई पूछा है, सेकंड स्टेटमेंट में लिखा है कि FII with certain conditions. Condition क्या है कि वो किसी फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने इन्वेस्ट किया है लेकिन 10% से ज़्यादा, तो उस केस में it can be included as FDI. और 2020 वाले इकोनॉमी की क्लास 11 में मैंने आपको जीडीआर समझाया था। जीडीआर क्या होते हैं? ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। वो शेयर की तरह ही होते हैं, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में अगर आपको शेयर्स खरीदने हैं किसी कंपनी के तो उसका होता है, तो वो भी बिल्कुल शेयर खरीदने वाली ही चीज़ हो गई। तो 2 and 3 are definitely correct. अगर आपने दो बातें समझ ली थी तो you are 100% sure कि 2 एंड 3 आर करेक्ट, जिसके बेसिस पे आपका आंसर आ गया।
इकोनॉमी पेज नंबर थर्टी पे हमने पढ़ा था क्रेडिट क्रिएशन के बारे में कि अगर आपने सौ रुपये डिपॉजिट किए रहे तो लगभग बीस रुपये बैंक आगे नहीं देता लोन पे, क्योंकि C R R, C R R और एस एल आर उसको रखना होता है, राइट। तो आगे वो लोन पे सिर्फ अस्सी रुपये देगा। अब यहाँ पे क्या लिखा है, बिल्कुल सेम चीज़ पूछी है कि सी आर आर बढ़ा दिया जाए या एस एल आर बढ़ा दिया जाए। नहीं, अगर आप C R R S L R बढ़ाओगे तो बैंक आगे और भी कम लोन दे पाएगा। तो अगर आपको मनी मल्टीप्लायर बढ़ाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, लोगों की बैंकिंग हैबिट बढ़ानी पड़ेगी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बैंकिंग का इस्तेमाल करें ताकि मनी क्रिएशन या क्रेडिट क्रिएशन, मनी मल्टीप्लायर, इसके बहुत सारे नाम होते हैं, ये सारी चीज़ें बढ़ सकें। इकोनॉमी पेज नंबर टू पे हमने पढ़ा था कि एग्जैक्टली बॉन्ड्स होते क्या हैं, और तब हमने देखा था इस बात को कि अगर इकोनॉमी में इन्फ्लेशन हो रहा है या इंटरेस्ट रेट चेंज हो रहे हैं, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कुछ रेट चेंज कर रही है, तो उन सब एक्शन से ऑटोमेटिकली डेफिनेटली बॉन्ड यील्ड पे फ़र्क पड़ेगा। तो अगर आपको यूएस फेड के रोल का नहीं भी पता तो भी टू एंड थ्री तो हमने पढ़ा है, टू एंड थ्री के बेसिस पे आपका आंसर आ गया। इकोनॉमी पेज नंबर ट्वेल्व पे हमने पढ़ा था दो हज़ार ग्यारह वाला क्वेश्चन कि जब इकोनॉमिक ग्रोथ होती है तो इन्फ्लेशन कैसे होता है। मैंने आपको समझाया था कि जब इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा आएगा। हो गया option number four correct, higher purchasing power, लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा आया। ऑप्शन नंबर फाइव कहता है राइजिंग इंटरेस्ट रेट। अरे अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए तो लोग लोन नहीं ले पाएंगे ना, फिर लोग फिर कम पैसा खर्च करेंगे, तो फिर वो हाई परचेजिंग पावर का फ़ायदा क्या हुआ? तो इंटरेस्ट रेट तो घटाने चाहिए, राइट। जब सरकार कहती है कि रिसेशन आ रहा है, स्लो डाउन आ रहा है, तो सब बैंक अपने रेट कम कर देते हैं और आपको ऑफर्स भेजते हैं कि हमारे रेट कम हो गए हैं, आप लोग और स्पेंडिंग करो। यहाँ पे उल्टा लिखा है, तो फाइव का एलिमिनेट करो, आपका आंसर आ गया। इकोनॉमी पेज नंबर सेवेंटी फोर पे हमने पढ़ा था करेंसी मैनिपुलेटर के बारे में कि यूएसए कई बार आरोप लगाता है कि इंडिया और चाइना जैसी इकोनॉमीज अनफेयर ट्रेड एडवांटेज के लिए अपनी करेंसीज को डीवैल्यू करती हैं ताकि उनके एक्सपोर्ट्स बढ़ सकें, राइट। क्योंकि वीक करेंसी हमारे लिए एडवांटेजियस होती है, उससे हमारे एक्सपोर्ट्स ज़्यादा अच्छे से बढ़ते हैं। सेम चीज़ यहाँ पे पूछी गई, effect of devaluation of currency. तो पहला क्या है, increase the competitiveness of exports, वो चीज़ हमने बिल्कुल यहाँ पे पढ़ी थी। दूसरा कहता है it increases the foreign value of domestic currency. नहीं, यहाँ पे सेकंड पॉइंट पढ़ो ना, it weakens. China और इंडिया पे आरोप लगता है कि वो अपनी करेंसी को वीक कर रहे हैं, ना कि इंक्रीज कर रहे हैं उसकी वैल्यू, उसको कमज़ोर बना रहे हैं ताकि हमारे एक्सपोर्ट्स और तेज हो पाए।
तो आंसर आ गया यहाँ से कि two is wrong, one is correct, एक ही ऑप्शन बनता है उसकी सिचुएशन में। एनवायरनमेंट पेज 25 पे हमने 2018 वाला क्वेश्चन देखा था जिसके स्टेटमेंट 3 हम UPSC ने गलत दिया था और सही आंसर था उसका मोटा, ठीक है, ministry of tribal affairs, FRA से रिलेटेड, बिल्कुल ठीक है, सेम चीज़ पूछ ली UPSC ने। 2020 में एनवायरनमेंट की क्लास नंबर 10 पे हमने शुरू में देख लिया था कि ब्लू कार्बन क्या होता है। वो कार्बन जो ओशियन या कोस्टल इकोसिस्टम्स में होता है उसको ब्लू कार्बन कहते हैं। 2020 की साइंस की पहली क्लास और 2021 की साइंस की पहली क्लास, यहाँ पे हमने दो चीज़ें देखी थी। जैसे 2020 वाली क्लास में देखा था रिकॉम्बिनेंट डीएनए ऑफ वायरस क्या होता है। देखो एक बार हमने दिया था ना, एक जीन थी और ये दूसरी जीन थी, आपस में एक जीन को दूसरी उसमें डाला तो आपको लंबा डीएनए मिल गया, this is recombinant DNA. और उसको कैरी करने के लिए हमने बताया था कि तीन तरह से कैरी कर सकते हैं, या तो किसी वायरस के थ्रू तो उसको बोलेंगे वायरल वेक्टर, या किसी बैक्टीरिया के थ्रू तो बोल देंगे माइक्रोबियल वेक्टर, या सिंपली डीएनए को ऐसे ही यानी कि नॉन वायरल वेक्टर। तो रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन यहाँ से समझ गए। ऊपर से इस साल जब हमने साइंस का पेज नंबर 8 पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वैक्सीन्स देखी थी तो हमने वहाँ पे देखा था ना वायरल वेक्टर वैक्सीन, तो वहाँ पे बताया था कि ये तो हमारा वो बदमाश कोरोना है वायरस जिसके हाथ में एंटीजेंस हैं। फिर हमने एक भोले भाले वायरस को लिया और उसके ऊपर जेनेटिकली मॉडिफाई करके ये वाले एंटीजेंस लगा दिए। तो सेम चीज़ यहाँ पे पूछ रहा है कि रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन में ये वायरल वेक्टर वैक्सीन लिखा है यहाँ पे, ठीक है, इसमें आप जेनेटिक इंजीनियरिंग करोगे एंड बैक्टीरिया और वायरस के थ्रू को वेक्टर की तरह यूज़ करके, बैक्टीरिया वायरस को वेक्टर की तरह यूज़ करके आप इनको यूज़ कर सकते हो वैक्सीन वगैरह देने के लिए। बिल्कुल सेम चीज़ है, तो दोनों ऑप्शन सही हो गए। पिछले साल साइंस की फिफ्थ क्लास में हमने देखा था 2016 वाला क्वेश्चन UPSC का कि वायरस किनको इन्फेक्ट कर सकता है, बैक्टीरिया, फंगाई, प्लांट्स, हाँ सबको इन्फेक्ट कर सकता है। तो, तो हमने देखा था ना कि वायरस जो है वो नॉन लिविंग होता है, वो खुद रेप्लिकेट नहीं हो पाता। तो अगर इस वायरस को रेप्लिकेट होना है तो ये किसी बैक्टीरिया के अंदर जाएगा, बैक्टीरिया के अंदर जाके अपना डीएनए या आरएनए छोड़ेगा, रेप्लिकेट होगा और फिर उसको मारते हुए बाहर आ जाएगा। तो that is how it replicates, ठीक है। अब इस साल UPSC ने क्या पूछा, which of the above can be cultured in artificial और सिंथेटिक मीडियम। वायरस को कल्चर करने के लिए, रेप्लिकेट करने के लिए तो रियल मीडियम चाहिए ना, जिंदा मीडियम चाहिए, जैसे कोई बैक्टीरिया चाहिए, कोई फंगई चाहिए रेप्लिकेट होने के लिए। ये आर्टिफिशियल या सिंथेटिक मीडियम में कैसे रेप्लिकेट होगा वायरस, ये तो नॉन लिविंग होता है ना। तो यहाँ पे वायरस गलत हो जाएगा, ठीक है। तो virus is wrong here and one and two are correct.
एनवायरनमेंट की 2020 वाली क्लास के सेकंड क्लास में हमने देखा था, आई थिंक ये एनवायरनमेंट है या शायद आईआर था, I am not sure, class देख लूँगा बाद में, कोई नहीं। इसमें देखा था कि इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी है जो कि परमिशन देती है सीबेड माइनिंग की। पहले सेंटेंस लिखा है यहाँ पे, UPSC ने वो नाम चेंज कर दिया, यानी कि you are sure, 100% sure कि ये तो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी देती है लाइसेंस माइनिंग करने के लिए सीबेड पे, तो पहले गलत हो गया। एलिमिनेशन से एक ही ऑप्शन बचता है सिर्फ, 2 एंड 3 आर करेक्ट। पॉलिटी के पेज नंबर 51 पे हमने रूल ऑफ लॉ के बारे में पढ़ा था काफ़ी डिटेल में अच्छे से, यूट्यूब पे वीडियो पढ़ी है, चाहो तो उसमें देख लेना एक बार, फिफ्थ क्लास है पॉलिटी की। तो उसी चीज़ को UPSC ने बिल्कुल घुमा के पूछ लिया है, ठीक है। जैसे पहले भी UPSC 2018 में पूछ चुका रूल ऑफ लॉ के ऊपर क्वेश्चन, सो सेम चीज़ यहाँ पे पूछी है, discretionary power in the matter of application of law. UPSC यहाँ पे ये क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है कि कोई गलत कानून बना दिया तो उस कानून को चैलेंज कर सकते हो क्या, नहीं, वो कह रहा है कानून तो ठीक है, कानून में कोई इशू नहीं है, लेकिन सरकार अपनी मनमर्जी के हिसाब से कि, मतलब दो बंदे हैं, किसी पे सख्ती से कानून लगा रही है, किसी के ऊपर बहुत ही वीआईपी ट्रीटमेंट दे रही है, तो सरकार की अपनी डिस्क्रिशन है कि वो किसके ऊपर कानून को कैसे अप्लाई करे। This is wrong, this is against right to equality and against right to, against rule of law. ये चीज़ बहुत अच्छे से समझी थी, सेम चीज़ UPSC ने पूछ ली जो 2018 में पूछी थी, उसी का बस फॉर्म चेंज कर दिया। तो article 14 is a correct answer. Edible oil, तो एडिबल ऑयल के बारे में हमने देखा था कि 18 और 19 में भी UPSC सिंपल सा क्वेश्चन पूछ चुका है कि क्या आपको पता है कि इंडिया में एडिबल ऑयल की कमी है, उसके लिए इंडिया बहुत सारा edible oil including palm oil import करता है। और सरकार ने, हमने ये पढ़ा था न्यूज़ में इसलिए कि सरकार ने एक फिर से नया प्रोग्राम लॉन्च किया है पाम ऑयल को इंक्रीज करने के लिए, जिसमें फोकस रहेगा अंडमान और नॉर्थ ईस्ट के आइलैंड, नॉर्थ ईस्ट और अंडमान के आइलैंड्स पे, राइट। अब फोर्टी सेकेंड जो क्वेश्चन है ये इस साल का, वो कहता है palm oil tree is native to South East Asia. तो आप सोच गेस कर सकते हो यहाँ पे कि जब वो वाला रीजन है, अंडमान नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है, तो साउथ ईस्ट एशिया में अच्छा खासा उगता होगा। और अगर आपने अखबार पढ़ते हो तो पढ़ा होगा कि इंडोनेशिया और मलेशिया से इंडिया काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट करता है। तो पहली स्टेटमेंट, पहली स्टेटमेंट सही हो गई, ठीक है। Second and third are simply applications. Application तो होती हैं भाई, पाम ऑयल से लिपस्टिक बना सकते हो, परफ्यूम बना सकते हो, बायोडीजल बना सकते हो, वो सब तो है ही एप्लीकेशन, वो तो कभी गलत होती ही नहीं है ऑलमोस्ट हमेशा ही। तो 1 2 and 3 all are correct. Science के देख लेते हैं एक दो क्वेश्चन। साइंस में देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन है लाइट ईयर्स के ऊपर। जैसे हमने पढ़ा कि गैलेक्सीज का साइज होता है कि 1 लाख लाइट ईयर्स इतना बड़ा हमारी गैलेक्सी है वगैरह वगैरह। तो लाइट ईयर से मेजरमेंट क्यों होती है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है distance among stellar bodies does not change.
यार बिग बैंग हुआ था ना, एनसीईआरटी में दिया बात तो कि बिग बैंग हुआ था, तो distance between the stellar bodies, आसमान में जो अंतरिक्ष में बॉडीज उनके बीच में डिस्टेंस तो इंक्रीज हो रहा है ना, तो डज नॉट इंक्रीज का क्या मतलब हुआ, ये तो गलत हो गया, बिग बैंग तो हुआ था। दूसरा कहता है gravity of stellar bodies does not change. अरे सन फॉर्म हुआ था, एनसीईआरटी में दिया ना, फाइव बिलियन ईयर्स को सन फॉर्म हुआ था, तो पहले सन नहीं था, अब बन गया है, अब उसकी ग्रेविटी बहुत ज़्यादा है, तो ग्रेविटी तो चेंज हुई है ना, सिंपल सी बात है। थर्ड सेंटेंस कहता है light always travels in straight line. 2018 में ही UPSC ने पूछ लिया था कि light is affected by gravity, और हमने भी आपको समझाया था ग्रेविटेशनल लेंसिंग के थ्रू, आई थिंक फिफ्थ या सिक्स्थ क्लास में। और फिर एकदम आखिरी टॉपिक साइंस के कोर्स का, वहाँ पे फिर से इस बात को एम्फेसाइज किया गया था कि ग्रेविटी बेंड्स लाइट, तो ये भी गलत हो गया, बचा एक ही ऑप्शन। तो यू आर श्योर कि ये तीनों डेफिनेटली गलत हैं, इसलिए आंख बंद करके फोर्थ ऑप्शन सही मार्क कर दो। साइंस के पेज नंबर सिक्स पे हमने देखा था S two, S two same चीज़ आ गई, spread of viral disease. Environment के पेज नंबर 89 पे हमने देखा था कि स्मेल्टिंग क्या होती है, कुछ नहीं होती, लेड पॉइजनिंग है, सोर्स पूछ रहा है, ठीक है, सोर्सेज सारे लिख दो, पेंसिल सेल्स और ये क्या है, pens, pencil, hair oil, smelting unit, paint, pollution हर चीज़ से हो जाती है यार, ठीक है। ऐसी अगर आपको यहाँ पे लगे कि ये पता नहीं है कॉपर स्मेल्टिंग और ये स्लैग क्या लिखा हुआ है, कॉपर स्लैग पता नहीं क्या अजीब अजीब सी चीज़ें हैं, तो इकोनॉमी पेज 55 पे देखा था ना कि जैसे ये आयरन स्टील बनाने की जो फर्नेस होती है उसमें नीचे थोड़ा स्लैग रह जाता है, वो स्लैग पोल्यूटिंग भी होता है, लेकिन आप उसकी एप्लीकेशन भी कहीं भी यूज़ कर सकते हो। तो 2020 में UPSC पूछ चुका ये चीज़ है, 14 में पहले पूछ लिया था पोल्यूटेंट्स ऑफ स्टील इंडस्ट्री, और 20 में पूछ लिया कि स्टील स्लैग की एप्लीकेशन क्या है। हमेशा सारी चीज़ें सही होती हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ है, कॉपर स्मेल्टिंग, उसके कहाँ कहाँ पोल्यूशन करता है कॉपर स्मेल्टिंग, सारे पोल्यूशन करता है, ऑल आर करेक्ट। अब क्वेश्चन आ गया फर्नेस ऑयल। अब मान लो मैं अटेम्प्ट कर रहा हूँ क्वेश्चन, मुझे नहीं पता फर्नेस ऑयल क्या चीज़ होती है, ऑप्शन पढ़ लेते हैं। It is a product of oil refinery. और दिमाग की बत्ती जलेगी कि भाई फर्नेस ऑयल, ऑयल रिफाइनरी, नाम मिलता जुलता सा लग रहा है, सही लग रहा है। और फिर ध्यान आएगा कि हमने एनवायरनमेंट में पढ़ा था कि जैसे जो क्रूड ऑयल हम इंपोर्ट करते हैं उसको ऐसे बड़ी सी रिफाइनरी में डालते हैं, राइट, बड़ी सी ऑयल रिफाइनरी में। ऑयल रिफाइनरी से क्रूड ऑयल की बहुत सारी चीज़ें बन जाती हैं, petrol, diesel, aviation fuel, kerosene, lubricants, oils, दुनिया भर की चीज़ें बनती हैं इसमें से, ठीक है। तो आप सोच सकते हो कि फर्नेस ऑयल भी बनता ही होगा, नाम भी मिलता जुलता लग रहा है, तो वन को आप एज्यूम कर सकते हो हाँ भी ठीक होगा, ठीक है, कोई बहुत बड़ा रिस्क नहीं है इस चीज़ में, काफ़ी मिलती जुलती चीज़ें हैं। दूसरा, some industries use it to generate power.
पेट्रोल डीजल को भी तो यूज़ करते ही है ना पावर जनरेट करने के लिए, तो इसको भी करते होंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई। इट कॉजेज सल्फर एमिशन, हाँ भाई धरती में से जो भी चीज़ आ रही है उसमें कुछ ना कुछ सल्फर एमिशन, नाइट्रोजन एमिशन, दुनिया भर के एमिशन होते ही हैं, उसमें कोई लर्न थोड़ा ना करना होता है, ठीक है, तो फिर उसको भी सही मार्क कर दो। ये बातें समझाई थी क्लास में, तीन ऑप्शन करेक्ट हैं। लाइकेंस, अब यहाँ पे पूछा है कि नेचर में आपको क्या ऑब्जर्व करोगे कि इनमें से कौन सी चीज़ें सॉइल के बिना उग जाती हैं। तो जब मैंने लाइकेंस के बारे में पढ़ा था, मैंने आपको स्पेसिफिकली समझाया था कि लाइकेन सिर्फ किसी पेड़ पौधे पे ही नहीं बल्कि पत्थर पे भी उग जाते हैं, ठीक है ना। तो लाइकेंस तो you are hundred percent sure कि भाई लाइकेंस तो इसका आंसर है ही है। अब देखोगे टू के हिसाब से यहाँ पे दो ऑप्शन बैठते हैं, टू ओनली या टू एंड थ्री। थ्री कहता है मॉस, तो भाई मैंने तो कई बार पढ़ा है mosses and lichens, mosses and lichens, मतलब साथ में दोनों टर्म्स पढ़ी हैं बहुत बार, तो मुझे तो फीलिंग आ रही है कि भाई सही होनी चाहिए, ठीक है, otherwise also you can take a risk, right. फिर एक और क्वेश्चन देखो, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि इनमें से कौन से ऑर्गेनिजम्स किसी और ऑर्गेनिज्म के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप करते हैं, एंड यहाँ पे आपने ऑप्शन पढ़ लिया फंगाई, तो आपको फिर से 2014 वाला क्वेश्चन याद आ गया जो हमने एनवायरनमेंट के पेज नंबर 27 पे पढ़ा था कि लाइकेंस क्या होते हैं, they are symbiotic relation between algae and fungi. तो आप ये सोचो कि भाई फंगाई तो बिल्कुल ठीक है, अब बाकी का क्या करें। फिर आपको ध्यान आएगा कि 14 वाले क्वेश्चन में तो ये पूछा था ना कि फंगई और एल्गी के बीच का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, यहाँ पे मैच द करने के लिए थोड़ा ना बोला है कि किन किन के बीच सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है। यहाँ पे UPSC ने सिंपली पूछा है कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाता है किसी और ऑर्गेनिज्म के साथ। अब किसी और के साथ तो बनाता ही होगा, क्निडेरियंस, प्रोटोजोआ, पता नहीं अजीब अजीब सी चीज़ें, किसने के साथ तो होता होगा सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, तो सारे सही हैं। फिर सोचना क्या है उसमें, वो तो सोचना तब होता है जब मैच करने को बोलता कि ये ऑर्गेनिज्म और ये ऑर्गेनिज्म वगैरह वगैरह। कन्वेंशनल फार्मिंग और पर्माकल्चर, अब सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पे, पर्माकल्चर पे, ठीक है, क्रॉप रोटेशन पे, इनमें बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं, घुमा फिरा के बार बार UPSC पूछता रहता है, वो सारे हमने डिस्कस करे थे। कहाँ करे थे? एनवायरनमेंट के पेज नंबर 42 एंड 43 पे। तो यहाँ पे पर्माकल्चर का मैं काफ़ी डिटेल में समझाई थी सारी चीज़ें, एंड वही चीज़ यहाँ पे दिखी हुई है, लिखी हुई है। कन्वेंशनल फार्मिंग समझाई थी, ऑर्गेनिक फार्मिंग, और फिर जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, और फिर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की सारे तरीके जो UPSC पूछ चुका है अभी तक। तो उसको पढ़ो, बिल्कुल 1 and 2 you are 100% sure सही है, आपका आंसर आ जाएगा।
हाँ ये बढ़िया क्वेश्चन है, देखो कितना खतरनाक क्वेश्चन लग रहा है और इतना सिंपल सा क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर थ्री पढ़ो, statement three, Central Depository Services Limited is jointly promoted by RBI and BSE. मुझे कुछ नॉलेज नहीं है, फिर भी आंसर सॉल्व हो जाएगा। It is jointly promoted by RBI and BSE. आपको पता है बीएसई क्या है? Bombay stock exchange. BSE NSE stock exchange होते हैं, वहाँ पे शेयर्स की ट्रेडिंग होती है, ठीक है। तो बीएसई एक स्टॉक एक्सचेंज है। आपको पता है इनको रेगुलेट कौन करता है? बीएसई एनएसई को सेबी रेगुलेट करता है। ये नॉलेज तो होगी, ये तो बहुत बेसिक बात है, ठीक है ना। सेबी रेगुलेट करता है इनको। अब स्टेटमेंट पढ़ो, सीडीएसएल कोई होगी कंपनी, मुझे क्या पता। It is jointly promoted by RBI and BSE. मतलब हमारा यहाँ पे कोई आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसने और बीएसई ने मिलकर कंपनी खोली। कंपनी खोली, इसका मतलब भाई इसके ओनर्स आरबीआई और बीएसई हैं, राइट। और अगर बीएसई भी इस कंपनी को ऑपरेट कर रहा है, इसका मालिक है, तो उसको रेगुलेट तो सेबी करेगा ना, यानी कि इस एंटिटी को भी सेबी रेगुलेट करेगा। मतलब आरबीआई के इतने बुरे दिन आ गए कि एक तो वो बीएसई के साथ मिलकर कोई कंपनी खोले, चलो खोल भी ली, बट that is wrong, क्योंकि फिर उस कंपनी को तो सेबी को रेगुलेट करना पड़ेगा ना, because BSE सेबी के अंडर आता है, सेबी के रेगुलेशन के अंडर आता है। तो आरबीआई को इनडायरेक्टली हम ये मान सकते हैं कि सेबी रेगुलेट करेगा, कि अगर आरबीआई और बीएसई ने मिलकर कंपनी खोल दी तो यार वो तो फिर मतलब आरबीआई कितने बुरे दिन नहीं आए हैं मेरे हिसाब से, इसलिए I can be hundred percent sure कि थर्ड तो नहीं हो सकता, ठीक है। अगर थर्ड नहीं हो सकता है तो ऑप्शन क्या बचा आपके पास कि वन तो डेफिनेटली सही हो गया, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। अब सेकंड पे डाउट है तो एक बार वन पढ़ लो। वन में ये कह रहा है कि रिटेल इन्वेस्टर ट्रेजरी बिल और गवर्नमेंट सिक्योरिटी वगैरह खरीद सकते हैं डायरेक्टली प्राइमरी मार्केट में। ये तो सत्य वचन है क्योंकि ऑप्शन ही बचा है ऐसा, ठीक है ना। तो ये बात तो आपने मान ली कि ठीक है, दिस इज द ट्रुथ। अब सेकंड सेंटेंस पढ़ो, negotiated dealing system, order matching, orders कुछ मैच हो रहे हैं, तो दिमाग में तो स्टॉक एक्सचेंज जैसी कुछ ख्याल आ रहा है, वहाँ पे ऑर्डर्स मैच होते हैं ना। आगे पढ़ते हैं, is a government securities trading platform, यहाँ पे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ट्रेड होती हैं। अब यार बात ऊपर ऑप्शन वन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बारे में ही था और ये सेकंड ऑप्शन गवर्नमेंट सिक्योरिटी के बारे में है, तो बात कुछ जम रही है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, it is a trading platform of RBI. हाँ ये थोड़ा मतलब औकात वाली चीज़ लग रही है, ठीक है ना, कि भाई अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ये कोई शेयर मार्केट ट्रेडिंग नहीं हो रही है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग हो रही है, तो वो आरबीआई उस चीज़ को मैनेज कर रहा है इस प्लेटफॉर्म को। तो ये लग रहा है हाँ भैया आरबीआई का औकात की बात हो रही है। वहाँ पे तो तुमने बिल्कुल ही उसकी मतलब मिट्टी पलीत कर दी थी बीएसई के साथ जोड़ के उसको, राइट। तो I can say कि भी one and two are correct. मुझे नहीं पता सही आंसर क्या है, बट एज एन एस्पिरेंट मैं अपने दिमाग से चलाऊंगा।
Next question is lender of last resort का मतलब क्या होता है? अरे इसका सिंपल सा मतलब है, जैसे पिछले साल भी आ, मैंने छोटी छोटी दो दो मिनट की जो वीडियोस बनाई थी ना, तो उनमें एक वीडियो में एक्सप्लेन करी थी ये वाली बात कि किसी बैंक में बैंक रन होने लग जाए, ठीक है, बैंक को बहुत सारा लोग आ जाए अपना पैसा विड्रॉ करने के लिए, तो आरबीआई उस बैंक को पैसे दे देता है। बस ये सिंपल से मीनिंग होता है इसका, ठीक है। सरकार को पैसा देगा या एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए पैसा देगा, इंडस्ट्री को देगा, ये सब थोड़ी ना होता है। आरबीआई देगा कि किसी इंडस्ट्री को पैसा ऐसे ऐसे नहीं होता ना, राइट। तो जो कॉन्फिडेंस रखो, आपने एक चीज़ पढ़ी है कि बैंक रन ना हो जाए, बैंक को कहीं से पैसा ना मिल रहा हो, उसके लिए होता है लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट, बस that's it. अपनी बात पर कॉन्फिडेंट रहो एकदम। हाँ, ब्लैक मनी। अब देखो ब्लैक मनी की सारी दिक्कतें हैं कि लोग ब्लैक मनी से लग्जरी हाउसिंग खरीदते हैं, ज्वेलरी खरीदते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन देते हैं, टैक्स इवेशन होता है, तो बात तो सारी सही है। दिक्कत यहाँ पे है कि एलिमिनेट कैसे करें। जब ऐसी दिक्कत आ जाए ना तो क्वेश्चन को पलट दो। यहाँ पे UPSC कह रहा है ब्लैक मनी से क्या दिक्कत होती है, क्यों वरी की बात है, तो उल्टा कर दो। क्योंकि मान लो सारा ब्लैक मनी अब नहीं है, अब सारा, अब सब लोग कहते हैं मैं ब्लैक मनी यूज़ नहीं करेंगे, हम तो वाइट मनी में करेंगे सारा काम। तो कल को अगर सब लोग वाइट मनी का यूज़ करके लग्जरी हाउसिंग खरीदने लग जाएं तो कोई दिक्कत है क्या उसमें? यार कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना मेहनत से पैसा कमाओ, लग्जरी हाउसेस खरीदो, कोई इशू नहीं है। आप मेहनत से पैसा कमाओ, वाइट वाइट का पैसा कमाओ, ज्वेलरी लो, गोल्ड लो, मतलब not a big issue, ठीक है ना। Third is donation to political party, वो तो हो ही रहा है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स आए हैं ना, तो सारा ब्लैक मनी वाइट में कन्वर्ट होके एकदम वाइट में होके जाता है सरकार के पास, तो उससे भी कोई प्रॉब्लम सॉल्व थोड़ी ना हो रही है। क्या डिफरेंस हो जाएगा अगर ब्लैक की जगह सारा मनी वाइट में हो जाए तो ऑप्शन नंबर वन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ऑप्शन नंबर टू पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा ना। ऐसी थर्ड में कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि वो पहली वाइट में जा रहा है सारा पैसा उनको इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू, अलग से भी जाता है मैं मानता हूँ, ठीक है ना, बट कोई खास फर्क नहीं पड़ना इस चीज़ में अगर वो वाइट में भी जाए तो। उतना वैसे इलेक्टोरल बॉन्ड से चला जाएगा तो टैक्स उस पर लगता नहीं है, टैक्स फ्री होता है सारा। अब फोर्थ ऑप्शन पढ़ो, loss of revenue to state exchequer due to tax evasion. ये होता है ना कि लोग कहते हैं हमें टैक्स नहीं देना, इनकम तो हो गई बहुत सारी लेकिन टैक्स नहीं देना, इसलिए उसको फिर ब्लैक में रखते हैं। तो ये बात है, सरकार का ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट तो कम से कम टैक्स मारा जाता है इस चक्कर में, जो कि बहुत बड़ी रकम होती है। तो yes, this way you can eliminate the things, ठीक। ये कोई पढ़ने वाली चीज़ नहीं है यार, क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे अपने आप चीज़ें हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, demand for a good increases if किसी, ये कोई गुड है, मान लो ये हमारा मोबाइल फ़ोन है, ये हमारे घर की वॉशिंग मशीन है, ये हमारे घर का फ्रिज है, ठीक है। अब क्वेश्चन है, कह रहा है इसकी डिमांड कब इंक्रीज होगी। ऑप्शन नंबर थ्री पढ़ो एक बार, The good is an inferior good and income of the consumer increases. Income of the consumer increases. अच्छा, तीन गुड्स हैं मान लो, और इनकम ऑफ कंज्यूमर्स बढ़ गई, लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा आ गया, तो क्या लोग बाज़ार में जाके ज़्यादा washing machine, mobile phone, fridge, TV खरीदेंगे? हाँ ऑब्वियसली भाई, जैसे जैसे लोगों की इनकम बढ़ेगी तो इन गुड्स की डिमांड बढ़ेगी। फिर से पढ़ो, डिमांड इन गुड्स की बढ़ेगी, इंक्रीजेस, जब लोगों के पास ज़्यादा पैसा आएगा। तो ये एकदम परफेक्ट बैठ रहा है सेंटेंस। लेकिन यहाँ पे लिखा है कि the good is an inferior good. अब मैं कंफ्यूज हो गया, मुझे नहीं पता कि इंफीरियर गुड मैंने पढ़ा तो था बट क्या चीज़ थी। शांत रहो, दिमाग से सोचो, ये सब नॉर्मल गुड्स है ना, ये कोई इंफीरियर जैसी कोई चीज़ तो है नहीं इनके अंदर। भाई टीवी, फ्रिज, मोबाइल सब नॉर्मल गुड्स हैं, राइट। तो नॉर्मल गुड्स के चक्कर, अगर नॉर्मल गुड्स होते तो ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक हो जाता, है ना। अब यहाँ पे इंफीरियर का है मतलब कि कुछ तो लोचा है, कुछ उल्टा होगा, कुछ अलग तरीके के गुड्स होंगे ये, यानी कि ये सेंटेंस फिर गलत हो जाएगा, क्योंकि ये सेंटेंस नॉर्मल गुड्स के लिए वैलिड है, इसलिए इंफीरियर जो भी होता होगा उसके लिए तो इनवैलिड होगा ना। इतनी एजम्पशन तो ले सकते हो। थर्ड गलत हो गया, एलिमिनेशन से आंसर आ गया। बस दिमाग को ठंडा रखो, सब ठीक होगा। मैग्नेटाइट पोल्यूशन कैसे होता है? यार हर जगह से होता है, पोल्यूशन तो कहीं से भी हो जाता है, ठीक है ना। तो you can take a risk here, मुझे नहीं पता सही आंसर क्या है, but you can always take a risk, कोई इशू नहीं है इसका। Essential feature of federalism Laxmikant में दिया हुआ है, ठीक है ना। मैंने यहाँ पे टेबल बना दिया तो लक्ष्मीकांत में दिया हुआ है कि यूनिटरी फीचर और फेडरल फीचर क्या होते हैं। तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी जरूरी होती है, क्योंकि फेडरलिज्म का मतलब समझ लो कि स्टेट्स के बीच में अगर लड़ाई हो गई या स्टेट एंड सेंटर के बीच में कोई लड़ाई हो रही है, तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी होनी चाहिए ना जो उसको सॉल्व कर पाए। अगर जुडिशरी को सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है कि हम ही तुम्हारे सारे जजेस अपॉइंट करेंगे, तो फिर फैसला तो हमेशा सेंट्रल गवर्नमेंट के हक में ही आएगा ना। तो इसलिए फेडरलिज्म में इंडिपेंडेंट जुडिशरी का होना बहुत ज़रूरी है। बायोजियोकेमिकल, बायोजियोकेमिकल साइकिल रॉक से, वेदरिंग ऑफ रॉक से जो बनती है, जिसका रोल रहता है। अब सोचो कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर तो हमेशा हवा में रहती हैं, मतलब सॉइल में भी आती हैं, बट आपने जनरली सुना है ना carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, तो उनका जनरली हवा में रहता होगा, ठीक है। फॉस्फोरस डाइऑक्साइड तो सुना नहीं है, तो इसका रिलेशन होगा वेदरिंग ऑफ रॉक से। प्रेशर कुकर में खाना क्यों बनाते हैं मुझे नहीं पता, सपोज मुझे कुछ आइडिया नहीं है, ठीक है। ऑप्शन पढ़ के देख लेते हैं। Area of the hole in the lid, ये पूछा टेम्परेचर किस पे डिपेंड करेगा। पहला है area of the hole in the lid, cooker के ऊपर लिड तो यही होगी मेरे ख्याल से, ठीक है, इसमें छेद होता है एक, ठीक। एरिया ऑफ द होल मतलब मैं सोच रहा हूँ कि मान लो कुकर मैंने चढ़ा रखा है गैस पे एंड ये होल, लेट एज्यूम कर लो एक्सट्रीम केस में कितना बड़ा होल है, तो लिड रखने का फ़ायदा ही नहीं हुआ ना कुछ, राइट। तो एरिया अगर बड़ा कर दो या बहुत छोटा कर दो उससे फ़र्क पड़ेगा डेफिनेटली। आपको सोचो ना, अगर एरिया बहुत बड़ा कर दिया लिड का तो जो छेद है लिड में, तो फिर तो भी फ़र्क पड़ेगा, राइट। तो पहला ऑप्शन सही है। दूसरा है temperature of the flame. Obviously अगर नीचे से आग तेज जलाओगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा अंदर की चीज़ों का, तो one and two are correct. Third है वेट ऑफ द लिड, इसका वजन, मुझे तो कुछ सेंस नहीं दिख रही इस चीज़ में, ठीक है ना। एक बार जब इसको कुकर को अच्छे से सील कर देते हो, उसके बाद जो भी प्रेशर का काम होता है वो सीटी का होता है कि सीटी पे कितना वेट है, ठीक है। तो इसका वेट मैटर करता है, ये लिड का वेट आई डोंट नो, तो I can take a risk, you can take a risk in such situation. या तो वन एंड टू मार्क्स कर दो या one two and three mark कर दो। अगर नहीं समझ में आ रहा कि थर्ड ऑप्शन का क्या रोल है, तो to be on a safer side इसको सही मार्क कर दो, ठीक है ना। जनरली कोई रीजन होता है हमें हमारे दिमाग में नहीं आता है, बट कोई ना कोई लॉजिक होगा इसके पीछे, राइट। आप ऐसे सोच लो कि कुकर में, कुकर बना हुआ है, उसके डिज़ाइन में हल्का से भी कुछ चेंज करोगे तो शायद उसकी फंक्शनिंग पे तो फर्क पड़ेगा ही पड़ेगा कुछ ना कुछ, वी कैन एज्यूम। तो वेट ऑफ द लिड से भी कुछ ना कुछ फर्क पड़ता ही होगा, राइट। थर्टी थर्ड क्वेश्चन है मोरिंगा और टैमरिंड के ऊपर, बड़ा कंफ्यूजिंग सा है, बड़ा बहुत ही सिंपल है। देखो थर्ड सेंटेंस पढ़ो, in India most of the tamarind is collected as a minor forest produce. हाँ क्यों नहीं, अरे माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हमने पढ़ा था ना इकोनॉमी के पेज नंबर 48 पे कि पेड़ को बिना काटे आप जो चीज़ ले रहे हो that is minor forest produce. तो टैमरिंड ऐसे लोगे? हाँ बिल्कुल, पेड़ को काटना थोड़ा ना होता उसके लिए। तो थर्ड तो पक्की बात है सही हो गया। फोर्थ कहता है इंडिया एक्सपोर्ट करता है टैमरिंड और मोरिंगा सीड्स को। यार इंडिया में कमी तो नहीं है ना, कहीं आपने न्यूज़ में सुना हो कि इंडिया बहुत सारा टैमरिंड और सीड्स और मोरिंगा इंपोर्ट करता है, ऐसे तो कुछ नहीं होता। तो इतनी सारी चीज़ें उगाते हैं हम, एक्सपोर्ट करते ही होंगे। ये तो नहीं कह रहा कि इंडिया is the biggest exporter है ना। तो फोर्थ भी सही है, बहुत ही जनरल स्टेटमेंट सही है, वेरी वेरी जनरल स्टेटमेंट। तो थर्ड एंड फोर्थ पक्की बात सही है। फिफ्थ कहता है इनके सीड्स यूज़ करे जा सकते हैं बायोफ्यूल बनाने में। बायोफ्यूल एनवायरनमेंट पेज 66 पे बड़े अच्छे से समझाया था जैसे क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल एक बेसिक चीज़ है, उसकी रिफाइनिंग करके ये आपकी केमिकल इंजीनियरिंग एबिलिटी पे डिपेंड करता है। मैंने बहुत अच्छे से बात समझाई थी कि आप इस क्रूड ऑयल में से क्या-क्या चीज़ें निकाल सकते हो। उसी तरह मैंने कहा था कि जो भी बायोमास है आपकी केमिकल इंजीनियरिंग एबिलिटी पे डिपेंड करता है कि आप इस बायोमास से क्या-क्या चीज़ें बना सकते हो। तो बायोफाई, बायोफ्यूल बना सकते हो इससे, ये भी तो बायोमास ही है, मोरिंगा और टैमरिंड के सीड बिल्कुल बना सकते हो। तो three four and five are definitely correct, ठीक है ना। इसके बेसिस पे आपका आंसर आ गया, क्योंकि ऐसा एक ही ऑप्शन मैच हो रहा है सिर्फ।
Black cotton soil of India कैसे बना था? Due to weathering of volcanic rock. ये तो आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है ना। और फिर ब्लैक, ब्लैक सॉइल कॉटन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बेसिकली इंडिया ये जो सारा पहले था ना बहुत बड़ा एक गोंडवाना लैंड और लॉरेशिया बहुत बड़े कॉन्टिनेंट से, सुपर कॉन्टिनेंट से, पैंजिया नाम से, उसके बाद ये धीरे धीरे टूटने शुरू हुए। फिर इंडिया ऐसे मूव करता रहा, मूव करता रहा। फिर जब इंडिया यहाँ पे था, आई थिंक रीयूनियन आइलैंड के ऊपर था, तो वहाँ पे कुछ हॉटस्पॉट वगैरह था जिससे वोल्केनोज निकले थे, एंड उस वोल्केनो की वजह से डेक्कन ट्रैप्स में सारा लावा लावा आ गया था, एंड वो लावा जब सॉलिडिफाई हुआ तो उन रॉक के वेदरिंग से फिर ये ब्लैक सॉइल बना, ठीक है। ये तो मतलब एनसीईआरटी वाली चीज़ें हैं बेसिकली। ये तो मतलब बहुत जब आप तैयारी शुरू करते हो तो ये चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं, राइट। नेक्स्ट है वाटर के बारे में। पहले सेंटेंस कहता है कि amount of water in rivers and lakes is more than the amount in ground water. यार ऐसे सोचो कि मान लो ये इंडिया है, इंडिया में आपको बोलूँगी रिवर्स का मैप बनाओ तो आप ऐसे ऐसे कुछ बना दोगे भाई ये ये रिवर्स है, ठीक है, ऐसे आपने कुछ कुछ बना दिया, तो ये हो गया amount of water in rivers and lakes. Compare करना है इसको with the amount of ground water. तो ग्राउंड वाटर तो हर जगह है, ठीक है ना, और रिवर की तो गहराई थोड़ी सी होती है सिर्फ, ग्राउंड वाटर तो बहुत ज़्यादा होता है। जब हम सैंड माइनिंग पढ़ रहे थे, अगर आपके दिमाग में वो डायग्राम भेजा जाए तो भी आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा कि रिवर तो इतनी सी है और धीरे धीरे सीप हो के पानी इतना सारा नीचे इकट्ठा हो जाता है, राइट। तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। दूसरा है amount of water in polar ice cap ज़्यादा होता है as compare to ground water. हाँ, ये मतलब आपने अगर जैसे एनसीईआरटी में पढ़ी हुई वाली चीज़ तो अच्छी बात है कि सबसे ज़्यादा पानी ओशियंस में है, लेकिन फ्रेश वाटर के केस में सबसे ज़्यादा फ्रेश वाटर कहाँ पे है? आइस कैप्स पे जमा हुआ है। तो one is wrong, two is correct. Constitutional government means 2020 वाला ही एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया 2021 में, एक ही साल में। ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं, ठीक है। मैंने भी समझाया था पॉलिटी पेज नंबर 4 पे कि ये जो पार्लियामेंट और सरकार हमारी और जुडिशरी है, ये सारे कॉन्स्टिट्यूशन से ही अपनी पावर डिराइव कर रहे हैं, ठीक है। That is the meaning of constitutional government, right. कोई अनलिमिटेड पावर नहीं है किसी के पास, हर किसी की पावर लिमिटेड है by the constitution. Legal right, property, right to property. तो पॉलिटी की पहली क्लास में पहला टॉपिक हमने पढ़ाया था, राइट टू प्रॉपर्टी भी क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि केशवानंद भारती एक्सपायर हो गए थे इस वजह से। तो यहाँ पे हमने साफ साफ लिखा था कि राइट टू प्रॉपर्टी क्या है, फंडामेंटल राइट नहीं है लेकिन लीगल राइट है। तो फंडामेंटल राइट नहीं है, लीगल राइट है, इसके बेस पे आपने थर्ड एंड फोर्थ काट दिए। आपका डाउट आएगा ऑप्शन ए एंड बी के बीच में कि लीगल राइट तो है, ये तो वी आर श्योर, लेकिन सिर्फ सिटीजन्स के पास है या फॉरेनर्स के पास भी है। अभी थोड़ा सा डाउटफुल है। आप एग्जाम हॉल में बैठे हो, एग्जैक्ट आंसर मुझे भी नहीं पता, ठीक है। What we can assume is कि लीगल राइट होने से पहले ये क्या था, फंडामेंटल राइट था। कौन से आर्टिकल के अंडर? अंडर आर्टिकल 19।
और हमने पेज नंबर 50 पे ये पढ़ा था कि आर्टिकल 19 आज की डेट में सिर्फ सिटीजन्स के लिए है, एलियंस के लिए नहीं है। तो हम ये एज्यूम कर सकते हैं, कुछ ना कुछ तो तुक्का बढ़ाना है ना, तो एज्यूम कर सकते हैं कि लीगल राइट कोई बहुत बढ़िया चीज़ होती है और इसलिए सिर्फ सिटीजन्स के लिए होगी, फॉरनर्स के लिए शायद नहीं होगी। ठीक है, मुझे नहीं पता एक्चुअल आंसर क्या निकलेगा इसका, but you can assume examination hall में। I am just telling you कि आपको अटेम्प्ट कैसे करना होता है मिनिमम नॉलेज के साथ। अब ये वाला क्वेश्चन देखो पेज नंबर 84 पे, जब हमने हीट डोम पढ़ा था एंड उससे पहले जब हमने एल नीनो ला नीना पढ़ा था तो एक सेम चीज़ हमने पढ़ी थी कि जैसे मान लो ये एक आइलैंड है आपका, जैसे ऑस्ट्रेलिया मान लो या नॉर्थ एशिया मान लो, इसको साउथ अमेरिका या कनाडा मान लो, ठीक है ना, बिकॉज दोनों ही केस मान रहे हैं, हीट डोम वाला भी और पिछला ला नीना वाला भी। तो क्या होता है कि ट्रॉपिक के आसपास जो ईस्टर्लीज चल रही होती हैं, देखो सूरज यहाँ पे है, सूरज ने सारी अपर लेयर ऑफ ओशन को गर्म कर दिया, अब ईस्टर्ली अपने साथ ये सारा गर्म पानी लेके जाएंगे वेस्ट की तरफ, ठीक है ना। तो ये बात हो गई आपके इक्वेटर की। और थोड़ा सा टेम्परेट जोन की तरफ आ जाओगे तो क्या होगा, उल्टा होगा, वहाँ पे वेस्टर्ली चल रही होंगी, तो वो यहाँ के गर्म पानी को ले लेके जाने की कोशिश करेंगी ईस्ट की तरफ। वो सेंटेंस यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हम दो दो बार हमने पढ़ी थी एनवायरनमेंट की क्लास में। तो आई एम एज्यूमिंग कि दोनों सेंटेंस सही होने चाहिए अनटिल अनलेस कोई अलग ही ज्योग्राफी का लॉ यहाँ पे अप्लाई हो रहा हो तो। अब यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि leaf litter decomposes fastest, faster than any other biome. तो एग्जैक्टली सेम चीज़ हमने पढ़ी थी 2020 के एनवायरनमेंट के क्लास 6 के आखिरी टॉपिक में, ठीक है, कि यहाँ पे कंडीशंस ऐसी होती हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं जिसकी वजह से डीकम्पोजिशन सबसे फास्ट होता है। So the answer is tropical rain forest. Polity के पेज नंबर 48 पर हमने देखा था कि सुप्रीम कोर्ट में आप जजेस एक्स्ट्रा अपॉइंट कर सकते हो, हाई कोर्ट में कर सकते हो, ठीक है ना, रिटायर्ड जजेस अपॉइंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक आर्टिकल 128 मिस कर दिया था, वैसे कितने आर्टिकल पढ़ेंगे, 128 मिस कर दिया था, बट कोई बात नहीं, आप लॉजिक लगाओ, लॉजिक लगाओ थोड़ा सा। जब आपने ये सारी चीज़ें पढ़ ली थी तो आप आसानी से कह सकते हो कि हाँ ठीक है, अगर सुप्रीम कोर्ट में किसी रिटायर्ड जज को रखना है तो सीजेआई प्रेसिडेंट की अनुमति के साथ, जैसे इसमें भी था ना कि प्रेसिडेंट की कंसेंट तो लेनी होती है पहले, वो तो ऑब्वियस सी बात है ये, तो लेके रिटायर्ड जज को अपॉइंट कर देंगे, तो दैट इज करेक्ट, राइट। ये तो मतलब कॉमन से पढ़ लिया एक दो बार तो you can mark this correct. Second है कि high court has a power to review its own judgement. अब एग्जामिनेशन हॉल बैठे हुए हमें नहीं पता कि कौन सा आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन के इसके पीछे, बट कई बार अखबार में सुनते हैं ना कि हाई कोर्ट में कोई केस चल रहा था एंड दोबारा हाई कोर्ट उसके रिव्यू कर रहा है, कभी कभी ये न्यूज़ आ जाती है सुनने में, तो आई एम एज्यूमिंग कि ये भी सही होगा, राइट।
आ, जब हम पॉलिटी के पेज नंबर सिक्स पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने साफ साफ पढ़ा था वहाँ पे कि प्रेसिडेंट बनने के लिए the person should be citizen. USA में ही should be citizen by birth, India में ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, ठीक है। सेकंड सेंटेंस फिर गलत हो गया, ठीक है। थर्ड ये कहता है कि अगर किसी फॉरेनर को सिटीजनशिप दे दी जाए तो फिर उसे ले नहीं सकते। क्यों नहीं ले सकते? पेज नंबर फिफ्टी में पढ़ा था कि आप सिटीजन हो, सरकार आपकी ले लेगी सिटीजनशिप, ठीक है, तो फॉरेनर तो क्या ही चीज़ है। तो सिर्फ two and three are wrong, answer आपका आ गया। Liberal democracy best safeguard of liberty, best safeguard of liberty यही है सेपरेशन ऑफ पावर। जैसा पेज नंबर फोर पे समझाया था आपको। एक मिनट के लिए सोचो कि सेपरेशन ऑफ पावर मान लो नहीं है तो क्या होगा? एग्जीक्यूटिव तो वैसे ही लेजिस्लेचर से बनता है, अगर जुडिशरी भी उसमें मिल गई तो फिर तो टोटली तानाशाही हो जाएगी ना, आपके पास कोई लिबर्टी नाम की चीज़ बचेगी नहीं, फिर तो जो सरकार चाहिए आपको वैसे जीना पड़ेगा, right. So that is the most basic thing, separation of power से ही आपको लिबर्टी आपकी सेफ गार्ड हो रही है। हाँ, अब देखो सत्रह, उन्नीस और बीस तीनों साल हमने एक ही चीज़ पढ़ी कि पार्लियामेंट, मतलब तीनों को जो क्रक्स हमने समझा था वो यही था कि पार्लियामेंट हर तरह के लॉ बना सकती है, बट एक लिमिट होती है, उसको कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में ही बनानी होती हैं, सारे बनाने लॉज होते हैं, अदरवाइज सुप्रीम कोर्ट उनको खारिज कर सकता है और हाई कोर्ट भी खारिज कर सकता है, ठीक है, हाई कोर्ट भी सेंट्रल लॉ को स्ट्रक डाउन कर सकता है, राइट। इतनी बेसिक चीज़ हमने पढ़ी है, बार बार तीनों साल सेम चीज़ UPSC ने पूछी थी, इस साल वही चीज़ पूछ ली कि parliament's power to legislate is limited, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अब ब्रिटेन में अनलिमिटेड होती है बात आप एज्यूम कर सकते हो, आपको ठीक है भाई इंडिया में इतना आधा सेंटेंस तो सही है ना, जब you can assume कि चलो ठीक है पूरा सेंटेंस सही होगा। दूसरा सेंटेंस ये कहता है कि अगर किसी लॉ के या किसी लॉ के अमेंडमेंट के कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी पे कोई इशू है तो सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशन बेंच उसको हियर करता है। हाँ बिल्कुल सही बात है, उसमें क्या है, मतलब ये तो अखबार में आती रहती है ना कि कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ये उस लॉ की वैलिडिटी, उस लॉ की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को देखेगा, सुनवाई उस तारीख को है, नॉर्मल सी बात है ये तो। तो I am assuming ये भी सही होना चाहिए। फिर राइट टू प्राइवेसी कौन सा आर्टिकल है, तो दो हज़ार बीस की पॉलिटी के पहली क्लास में हमने पढ़ा था, ठीक है, कि केरला हाई कोर्ट ने कहा कि right to access internet is a part of right to privacy which is a part of right article twenty one। तो साफ साफ है right to privacy comes under article twenty one। हाँ, माइटोकॉन्ड्रियल डिजीज, अब देखो इसका दोनों ऑप्शन एक्चुअली सही है। मैंने आपको इस बारे में पढ़ाया था थ्री थ्री पेरेंट बेबी के बारे में कि इसमें माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जो होता है, माइटोकॉन्ड्रियल डिजीज होती है, वो सिर्फ मदर से ही चाइल्ड को इनहेरिट होती है और उसको ठीक करने का तरीका है माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी। माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी का क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी में कि न्यूक्लियस को चेंज कर देते हैं, राइट, न्यूक्लियस को ट्रांसफर कर देते हैं। तो सेकंड सेंटेंस बिल्कुल ठीक है कि माइटोकॉन्ड्रियल डिजीज सिर्फ मदर से आती है, ये हमने यहाँ पे चीज़ पढ़ी थी, ठीक है। अब पहले में डाउट हो सकता है, मैंने जो आपको प्रोसेस बताया था उसमें मैंने आपको ये बताया था कि पहले न्यूक्लियस का ट्रांसफर होता है, उसके बाद फर्टिलाइजेशन होता है, राइट। बट देखो 2020 में ऐसी ना एक्चुअली दो तीन टेक्निक्स होती हैं, तो 2020 में जो प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर वाला ऑप्शन था, ठीक है, तो उसमें क्या था, प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर का मतलब ये होता है कि पहले फर्टिलाइजेशन कर दो और बाद में भी न्यूक्लियर को ट्रांसफर कर सकते हो। So therefore one is also correct, ठीक है। तो मैंने जो पढ़ाया, मैं मेरे से मिस हो गया कि मुझे दो, मैंने 2020 वाला इसमें क्वेश्चन इंक्लूड नहीं किया था। बट I suggest कि जब भी आप एग्जाम देने जा रहे हो तो इतना मिनिमम बनता है ना कि पिछले एक दो साल के तो एटलीस्ट क्वेश्चन देख लो, थोड़ा पढ़ लो कि उसका मतलब क्या होता है। तो प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर का सिंपल सही मतलब होता है कि आप पहले फर्टिलाइजेशन करवा दो, उसके बाद आप न्यूक्लियर ट्रांसफर कर सकते हो। तो न्यूक्लियर ट्रांसफर दोनों तरह से हो सकता है, फर्टिलाइजेशन से पहले भी और फर्टिलाइजेशन के बाद भी। जीएम क्रॉप्स, तो जीएम क्रॉप्स में देखो क्वेश्चन आया बोलगार्ड वन एंड बोलगार्ड टू, नहीं पता, हमने नहीं पढ़ा ये सब। ऑप्शन पढ़ लेते हैं, clonal propagation of crop plants, developing genetically modified crop plant. आपको दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए थी कि जब हम जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप प्लांट के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने कुछ बॉलवार्म बॉलवॉर्म पढ़ा था, ऊपर भी और यहाँ पे नीचे भी, ठीक है। पढ़ा था किसके कॉन्टेक्स्ट में, कॉटन के कॉन्टेक्स्ट में, कुछ बॉलवार्म चीज़ होती है। आप सोचो कि बॉलवार्म और बॉलगार्ड बॉलगार्ड काफ़ी सिमिलर लग रहा है, तो ऐसे तुक्के मार देने चाहिए, इसमें कुछ हिचकिचाना नहीं चाहिए। पेज 91 पे मैंने आपको बताया था कि कुछ साल पहले UPSC ने क्वेश्चन पूछा था जिसका आंसर ये था मेनली कि ब्राह्मणी रिवर झारखंड से आती है एंड बैतरणी उड़ीसा से। मैंने एम्फेसाइज किया था इस बात को, ठीक है। तो ब्राह्मणी रिवर झारखंड से, झारखंड में ईस्टर्न घाट्स है क्या? नहीं है ना। तो ब्राह्मणी रिवर तो वहाँ से फ्लो नहीं होती होगी, ओरिजिनेट नहीं होती होगी। तो option one is wrong, one is wrong. अब बाकी आप रिस्क ले सकते हो, लेना चाहो तो, कि भाई टू एंड फोर में से फोर तो पक्की बात सही हो गया, अब टू एंड थ्री में से आपको एक नदी चूज करनी है, that is your risk, लेना चाहो ले लो। Economy class four A one hour twenty two minute forty five second पे जब हम एक 2019 वाला क्वेश्चन पढ़ रहे थे तो पहले मैंने आपको एक एलिमिनेशन मेथड से आंसर निकलवा दिया था ऑप्शन टू के हिसाब से। फिर आपको बाद में बताया था कि आप ऑप्शन नंबर फोर के बेसिस पे भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ऑप्शन फोर ये कह रहा था कि area under sugar cane cultivation कम हो रहा है, तो मैंने एम्फसाइज किया था कि अखबार में बार बार ये न्यूज़ आती रहती है कि area under sugar cane actually बढ़ रहा है, जिसकी वजह से पानी की दिक्कत हो रही है, क्योंकि शुगर केन बहुत ज़्यादा वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, ठीक है। तो अगर आपको वो चीज़ ध्यान आ गई हल्की सी भी, और दो साल बाद UPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया उन्नीस के बाद इक्कीस में, तो least water efficient, therefore I am assuming कि इसका आंसर शुगर केन ही होना चाहिए। और मिलेट्स तो बिल्कुल नहीं होगा, मिलेट्स तो हमने पहले ही पढ़ा था एनवायरनमेंट की क्लास में कि मिलेट्स तो बहुत ही कम पानी सोखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 61 देखो, आ, मुझे ध्यान नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है मैंने शायद कभी पढ़ाया था क्लास में वाली बात कि हमारी जो पार्लियामेंट है that was inspired by the चौंसठ योगिनी टेम्पल, ठीक है, उसको पुरानी वाली पार्लियामेंट का डिज़ाइन, नई वाली की तो मुझे नहीं पता क्या ही मतलब डिज़ाइन बनाया इन्होंने, बट एनीवेज अगर आपको नहीं भी पता वाली बात तो ऑप्शन नंबर 2 पढ़ो, it is a only circular temple. ऐसे कैसे हो सकता है, इतने सारे टेम्पल्स इंडिया में एक ही हो सकता है सर्कुलर टेम्पल। तो option number 2 is wrong and 2 is wrong, तो उसके बेसिस पे आपका आंसर आ जाएगा। Which of the following is the best defines a state? State मतलब देश, ठीक है। तो second, third and fourth statement बड़ी गज-, अजीब सी हैं। सेकंड में कह रहा है स्टेट, एक ऐसा स्टेट है मतलब जहाँ पे नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है, कोई ज़रूरी नहीं है। अफगानिस्तान देख लो, वहाँ पे कहाँ लोगों के नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा रहा है, नहीं किया जा रहा ना, but that is the state, एक देश है वो। तो second is wrong. Third indicate कर रहा है जैसे ट्राइबल सोसाइटी की तरफ कि ट्राइबल सोसाइटी में कुछ लोग हैं, नंबर ऑफ पर्सन, जो बहुत लंबे टाइम से एक जगह अपने ट्रेडिशन, अपनी छोटी सी सरकार बना के रह रहे हैं। That is not a state, that is a, you can say a tribal society. Okay, fourth says कि executive responsible to central authority. क्यों भाई, हर कंट्री में ऐसा थोड़ी ना होता है कि executive will be responsible to the central authority. ये तो आपने बहुत ही स्पेसिफिक फीचर दे दिया किसी पर्टिकुलर स्टेट का, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग। तो फर्स्ट सही है कि एक ऐसी सरकार जो एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस में नहीं है, बेसिकली एक ऐसी कंट्री है जो अपने आप में सॉवरेन है, ठीक है, वो चाहे अंदर लोगों के नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट करे ना करे, एग्जीक्यूटिव रिस्पॉन्सिबल हो ना हो, वो अलग ही चीज़ है, ठीक है, बट एक सरकार है जो इंडिपेंडेंटली वर्क कर रही है। तो first is the correct answer. 2020 और 21 में सिमिलर सा क्वेश्चन था डीपीएसपी के ऊपर कि डीपीएसपी कहते हैं वेलफेयर स्टेट होना चाहिए, डीपीएसपी कहते हैं कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ को रोकना चाहिए सरकार को। अब 2020 में क्वेश्चन आया था प्रियम्बल के ऊपर, तो इतना तो बनता है कि भी प्रियम्बल एक बार खोल के जस्ट देख लो। तो सेम चीज़ UPSC ने पूछ ली कि ओरिजिनल प्रियम्बल में क्या लिखा था, सॉवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, क्योंकि सोशलिस्ट और सेकुलर वर्ड्स बाद में ऐड करे गए थे। देखो मैंने आपको सिर्फ चार चीज़ें पढ़ाई थी, पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस, एनवायरनमेंट, और इनका भी सिर्फ करंट अफेयर्स पढ़ाए थे। एंड वो नॉलेज एंड थोड़ी कॉमन सेंस यूज़ करके I have solve almost 50 questions. इनमें से मैं समझता हूँ एटलीस्ट 45 तो सही होने ही होने चाहिए। बाकी आपने बहुत चीज़ें पढ़ी होंगी यार, आईआर पढ़ा होगा, गवर्नमेंट स्कीम पढ़ी होंगी, सोशल इश्यूज, um, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, बहुत चीज़ें पढ़ने के लिए, उनसे भी तो कुछ नंबर आएंगे। So the point I am trying to make is कि पेपर डिफिकल्ट नहीं था, ठीक है, अगर आप बार बार कह रहा था ठंडे दिमाग से काम लोगे, पेपर आपको बार बार बोलेगा कि तुम बुद्धू हो, तुम्हें कुछ नहीं आता, बट एक्चुअली पेपर जितना मुश्किल नहीं था। ठीक है, अब एग्जाम्पल ले लो, देखो इस साल जिनकी रैंक थ्री आई है अंकिता जैन मैम, और रैंक वन ज़ीरो सिक्स आई है कृति जैन, कृति राज मैम, तो दोनों ने मेरे नोट्स यूज़ करे थे, मेरी वीडियोस वगैरह यूज़ करी थी, बट उन्होंने भी टोटली रिलाई नहीं किया मेरे मटेरियल के ऊपर। इसलिए मैं आपको कभी नहीं कहता कि आप सिर्फ मेरे मटेरियल पढ़ के जाओ, इस साल पचास क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, अगले साल साठ क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। नो, सारे टॉपर्स अपनी स्ट्रैटेजी खुद बनाते हैं, वो अपना वीक पॉइंट देखते हैं कि उनको किस चीज़ में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, उसके हिसाब से डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स के मटेरियल देखते हैं कि कहाँ से वो बेस्ट यूटिलाइज कर सकते हैं रिसोर्सेज को। ठीक है, तो I suggest you the same thing कि आप लोग देखो अगर आपका एग्जाम अच्छा नहीं हुआ तो क्या वीक पॉइंट था, कहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, अकॉर्डिंगली इंप्रूवमेंट करो। ठीक है, दोबारा वीडियोस देखना चाहते हो, ये जो Prelims की वीडियोस थी अभी वैलिड रहेंगी थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। ठीक है, अभी और दो तीन महीने वैलिड है वीडियोस, तो चाहो तो उनको दोबारा देख लो, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अपने कंसेप्ट एकदम स्ट्रॉन्ग कर लो। मेंस के लिए कोर्स लॉन्च कर दूंगा कुछ दिनों में, तीन चार दिन के अंदर मैक्सिमम, जिसमें हम most probably G S two and G S three करेंगे। ठीक है, जैसे मैंने आपको प्री में बहुत कम पढ़ाया, सिर्फ चार सब्जेक्ट पढ़ाए, वो भी सिर्फ करंट अफेयर्स, बट अच्छे से पढ़ाया। वैसे ही मेंस में मेरा टारगेट है कि आप लोगों को G S two and three काफ़ी अच्छे से तैयार करवा दूँ, but again don't rely just on me. ठीक है, आप अपनी स्ट्रैटेजी खुद देखो, ये नहीं कि सर करवा रहे हैं तो हम खुद नहीं पढ़ेंगे, अपने हिसाब से देखो, राइट। तो जैसे अंकिता मैम और कृति राज मैम ने, ठीक है, अपनी स्ट्रैटेजी बनाई, अपने हिसाब से सारी तैयारी करी, तो आप लोग भी टॉपर बनना चाहते हो तो identify your weak point and your strong point and take resources, material, video, whatever from whatever institute you feel good. ठीक है, thank you very much.